Good morning all of you. Last video में हमने देखा था कि ये जो है क्या है ऑयल, वो कहाँ पर मिलता है? ज़मीन के नीचे, बहुत बहुत अंदर। और उसे क्या होता है, उसे बहुत साल लगते हैं बनने, बनने के लिए और वो नेचुरली प्रोड्यूस होता है, उसे हम नहीं बना सकते। Correct? So let's start. Treasure from the earth. It is not easy to find out where oil is deep down below the earth. ये इतना ईजी नहीं होता ढूंढना और हर जगह पे ऑयल नहीं मिलता ज़मीन के अंदर। Scientists use special technique and machine to find this out. Then through pipes and machine petroleum is pumped up. Scientist क्या करते हैं, अलग-अलग टेक्निक और मशीन यूज़ करते हैं उसे ढूंढने के लिए ज़मीन के अंदर एग्जैक्टली कहाँ पर ऑयल है, और फिर उसे बाहर निकालते हैं with the help of machine and pipes. This oil is smelly, thick, dark coloured liquid. अब जब उसे बाहर निकालते तो वो कैसा रहता है? स्मेली, स्मेल रहती है उसको अलग सी, थिक रहता है और डार्क कलर का रहता है, blackish type. It contains many things mix in it. वो प्योर नहीं रहता है, उसमें बहुत सारी चीज़ें मिक्स रहती है। To clean and separate this it is sent to a refinery. और उसे क्लीन करने के लिए जो उसमें जो उसमें अदर चीज़ें हैं वो निकालने के लिए उसे कहाँ भेजा जाता है? रिफाइनरी में, जहाँ पे उसे रिफाइन किया जाता है, प्योर फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है। Have you read, have you heard of refinery? आप लोग देखो, हम जो खाने का ऑयल यूज़ करते हैं जैसे ग्राउंडनट ऑयल है ना, सोयाबीन ऑयल, उसके पैकेट के ऊपर लिखा रहता है रिफाइंड ऑयल। हाँ, तो वो वही है। उसको पहले रिफाइन करते हैं, क्लीन करते हैं, प्योर करते हैं और फिर बेचने के लिए निकालते हैं। It is from this petroleum or oil that we get kerosene, diesel, petrol, engine oil and fuel for aircrafts. और ये जो पेट्रोलियम या ऑयल है उसी से हमें क्या मिलता है? Kerosene, diesel, petrol, engine oil and fuel for aircraft. Do you know that LPG, liquefied petroleum gas, जो है cooking gas, wax, coal tar and grease are also obtained from this. देखो मतलब ये चीज़ें भी ऑयल से मिलती हैं हमें। It is also use in making several other things like plastic and paints. देखो ये सारे ना इंपॉर्टेंट, अ, चीज़ें दी है यहाँ पर कि ऑयल से क्या-क्या मिलता है, क्या-क्या चीज़ें हमें मिलती हैं। ओके, चलो let's start. I started thinking about saving oil. अब ये बच्चे बातें कर रहे थे, लास्ट वीडियो में हमने लोग देखा था, तो वो बोल रहे हैं कि अभी मैं क्या सोचने लगा कि हम लोग ऑयल कैसे बचा सकते हैं। I remember that sometimes Baba keeps the engine of the tractor on while doing something else. At times the pump in the field is also left on. How much oil would be going waste? I thought I will surely talk to Baba when I get home. देखो फिर जो भी फिर वो बच्चे के ध्यान में आया कि जब बाबा किसी के साथ बात करते रहते, कुछ काम करते रहते, तो ट्रैक्टर का इंजन ऑन ही रहता है और फील्ड पे जो पंप है वो भी ऑन रहता है।
तो इन सारी चीज़ों में कितना ऑयल वेस्ट होता है। और फिर वो सोचता है कि मैं एक बार पापा, बाबा से बात करूँगा। उसके बाबा कहाँ पे रहते हैं? विलेज में। देन यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए हैं। What all can vehicles run on? आपको बहुत अच्छे से पता है, पेट्रोल डीजल लगता है। Then what kinds of problem will we face if the number of vehicle keep on increasing? अगर व्हीकल्स के नंबर बहुत बढ़ गए तो क्या लगेगा? पेट्रोल डीजल भी ज़्यादा लगेगा और ट्रैफिक ज़्यादा बढ़ेगा, correct? For example, more traffic on the road. Talk to your elders and write about it. अब जैसे ट्रैफिक बढ़ गया तो क्या होगा? कहीं पर अगर हमें जाना है तो हम टाइम पर नहीं पहुंचेंगे ना? Yes, correct. Then Manju said, why doesn't everyone use a bus? What do you think? Why don't people travel by buses? अब देखो मंजू ने कितना अच्छा सजेशन दिया था कि हर आदमी अपने अपने कार में जाता है, उससे अच्छा क्या करना चाहिए कि हमें बस से जाना चाहिए। लेकिन आजकल बस नहीं यूज़ करते हैं लोग, क्योंकि हर किसी के पास कार रहती है। Then suggest some ways to deal with petrol problem arising out of the growing number of vehicles. अब देखिए अब क्या हो चुका है, व्हीकल्स के नंबर बहुत बढ़ गए, हर लोग अपने अपने व्हीकल निकाल के जाते हैं। तो इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, बस यूज़ कर सकते हैं, वो तो सबसे अच्छा ऑप्शन है। Then what are the benefits if we switch off the engine of the vehicles at the red light on the road. अभी देखिए हम लोग कहीं जाते हैं तो आप लोगों ने भी देखा होगा कि जब ट्रैफिक लाइट रहता है रेड तो हम लोग रुकते हैं, तो वहाँ पर गाड़ी का इंजन शुरू ही रहता है उतने टाइम तक। क्या होता है उतने टाइम फ्यूल जो है डीजल पेट्रोल वो क्या होता है, वो कंज्यूम होता है, उतना यूज़ किया जाता है, मतलब वो तो वेस्ट गया। इसलिए हमें क्या करना चाहिए, इंजन बंद कर देना चाहिए। Then find out and write. यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस दिए हैं, हाउ मच ऑयल स्कूटर में कितना लगता है, कार में, देन ट्रैक्टर में, ठीक है। How much petrol diesel can be filled at time, एक टाइम पर कितना। तो उनकी ना जैसे स्कूटर है, कार है, ट्रैक्टर है, इनकी एक कैपेसिटी होती है। यस, जैसे स्कूटर की सपोज 5 लीटर, कार की आप पकड़ लीजिए कि 20, 25 या 30 लीटर, ऐसे इनकी कैपेसिटी होती है, उतना ही यहाँ पर पेट्रोल या डीजल भरा जा सकता है। Then how far can it go on 1 litre of petrol and diesel. तो ये रहता है उस गाड़ी के इंजन के ऊपर डिपेंड कि वो उतने 1 लीटर पेट्रोल या डीजल में कितना दूर चल सकता है। ये आपको ढूंढना है और मुझे कमेंट में लिखना है। Then the rates of petrol are different in each city. The rates of petrol and diesel in Delhi are given here. Look at the table and answer the questions. अब यहाँ पर ना आपको एक टेबल दिया है, देखो यहाँ पे ऑयल में लिखा है पेट्रोल एंड डीजल और इसके ना रेट लिखे हैं। जैसे फर्स्ट जो कॉलम है वो वहाँ पर 2002 में उसके 1 लीटर के रेट कितने थे वो लिखे हैं, देन 2007, 2014 एंड देन 2017। और एक बात आप देखिए, जैसे अभी पेट्रोल देखिए, ठीक है, 2002 में कितना रेट था, Rupees twenty nine point nine one पैसे, करेक्ट। अभी क्या हुआ है, 2007 में वो इंक्रीज हो गया है, then again increase, and 2017 में थोड़ा सा कम हुआ है 64, ठीक है। अब वही आप डीजल के रेट दे दी-, देख लीजिए, पहले कितना था एट रुपीज़ नाइन्टी वन पैसे, और फिर क्या हुआ 2007 में थोड़ा सा बढ़ा है, 2014 में और बढ़ा है, correct. Then next, in 2014 as compared to 2007 the rate of petrol went up by, देखिए 2014 में कितना था पेट्रोल के रेट कितने थे, यस सिक्सटी सेवन रुपीज़ एटी सिक्स पैसे, करेक्ट। और 2007 में कितने हैं, फोर्टी थ्री रुपीज़ फिफ्टी टू पैसे। तो कितने इंक्रीज हो गए हैं, तो आपको क्या करना है, यस करेक्ट, सिक्सटी सेवन रुपीज़ एटी सिक्स पैसे से माइनस करना है forty three rupees point five two रुपये पैसे। Then what was the difference in the rates of petrol and diesel from 2002 to 2007, 2007 to 2014 and 2014 to 2017। आपको क्या करना है यहाँ पर, करेक्ट, जैसे अभी देखो 2002 में कितना था पेट्रोल का रेट वो देखना है, देन 2007 में, और उनका डिफरेंस निकालना है, मतलब यस करेक्ट 2007 में जो रेट था उसमें से माइनस करना है 2002 के रेट को। Then what is the change in prices of diesel and petrol from 2007 to 2014। अब यहाँ पर देखिए आप, यहाँ पर 2007 और 2014 है ना, डीजल और पेट्रोल में क्या हुआ है, एकदम इंक्रीज हुआ है rate. Then next, find out how much did the price of petrol and diesel change from 2014 to 2017. Then what is the price of petrol and diesel in your area? आपके एरिया में इसकी प्राइस कितनी है वो लिखनी है। Why are the prices of petrol and diesel going up? अच्छा, अभी ये जो है ना इंक्रीज क्यों हो रही है इतनी सारी प्राइसेस इनकी पेट्रोल और डीजल की, क्योंकि क्या हो रहा है, यस व्हीकल्स बढ़ रहे हैं, उसकी डिमांड बढ़ रही है, इसीलिए उनकी प्राइसेस भी बढ़ रहे हैं। और सबसे मेन थिंग तो ये है कि ये जो है पेट्रोल और डीजल ये सारी चीज़ें कैसी हैं, लिमिटेड है। Then in one month how much petrol diesel is use in your home, what is it use for. ये आपको अपने मम्मी पापा से पूछना है कि हम लोग कितना पेट्रोल यूज़ करते हैं एक महीने के लिए, करेक्ट। जैसे अभी सपोज कार के लिए लगता है तो पापा ऑफिस जाते हैं कार से या मम्मा जाती हैं। देन यहाँ पर एक पोस्टर दिया है, one poster is given here. क्या दिया है, देखो क्लोथ्स रखे हैं फॉर ड्राई क्लीनिंग, यस।
ये सारे यूजेस है ऑयल के, for lighting, then as petrol diesel और aeroplane fuel, then as kerosene and LPG, then to run machines and for making plastic and paint. ये सारे जो है ना, ये है यूजेस ऑयल के। यहाँ पे नीचे क्वेश्चन पूछा है, where all is oil use, तो ये सारे पॉइंट्स आपको उसमें लिखने हैं। For dry cleaning, for lighting, as petrol diesel और aeroplane fuel, then as kerosene and LPG, to run machine and for making plastic and paints. Then where is diesel use, find out. अब डीजल कहाँ पर यूज़ करते हैं? ड्राई क्लीनिंग के लिए करते हैं। ये देखिए यहाँ पे लिखा है एरोप्लेन फ्यूल में यूज़ करते हैं, कार में डीजल यूज़ करते हैं। Yes, then next, Divya wrote a poem and read it out to her friends. Read and discuss is. अब यहाँ पर ये जो दिव्या है उसने क्या किया है, पोएम लिखी है। चलो देखते हैं क्या लिखा है इसमें। I am black, I am thick. किसके बारे में समझ में आ जाएगा तुम्हें। Yes, I flow, who am I, do you know. Yes, किसके बारे में ही है? ऑयल के बारे में, क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा था ना ऑयल कैसे रहता है, थिक, ब्लैक और flowy. I will last longer if you use me with care. अगर आप मुझे केयरफुली यूज़ करोगे तो मैं बहुत साल तक चलूँगा, टिकूँगा। I got made over centuries. मुझे बनने के लिए बहुत सेंचुरीज लगती है। I won't always be there. मैं हमेशा वहाँ पे नहीं रहूँगा। I light your lamps, I cook your food, I run your machines. मैं क्या क्या करता हूँ, आपके लैम्प मतलब दिए जलाने के लिए यूज़ में आता हूँ, खाना बनाने के लिए और आपकी मशीन भी रन करने के लिए। Fly planes in the sky, plane में भी जो फ्यूल यूज़ करता है वो भी मैं हूँ। Who is more useful to people than I, तो पीपल को मतलब लोगों के लिए सबसे ज़्यादा यूजफुल कौन है, मेरे से ज़्यादा तो कौन है। If not use with care, अगर केयरफुली यूज़ नहीं किया, I won't always be there, तो मैं कुछ हमेशा वहाँ पे रहने वाला हूँ नहीं। Will they fight over me, what is life without me, तो क्या होगा, ख़त्म हो जाऊँगा मैं तो, लाइफ कैसे चलेगी, लाइफ ही ख़त्म हो जाएगी। I am black, I am thick, I flow, who am I, do you know. किसके बारे में लिखा है ये, ऑयल के बारे में। Think and discuss what would happen if you don't get petrol or diesel for a week in your village or town. अब मुझे बताइए, ये देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा है कि अगर पेट्रोल डीजल आपको नहीं मिला वन मंथ, सॉरी वन वीक के लिए, तो क्या होगा। जैसे देखो आप स्कूल बस से जाते होगे तो स्कूल बस में पेट्रोल ही नहीं रहेगा तो स्कूल कैसे जाओगे, करेक्ट। घर में कार है तो कार भी नहीं चलेगी, ठीक है। Then अभी एग्जाम्पल ले लो कि हॉस्पिटल में जनरेटर रहते हैं, उनको भी डीजल लगता है, पेट्रोल लगता है, वो भी बंद हो जाएंगे। कोई फैक्ट्री है, फैक्ट्रीज में लगते हैं, तो ये सारी चीज़ें क्या हो जाएगी, बंद हो जाएगी।
Suggest some ways to save oil. अच्छा, अभी हम लोग ऑयल कैसे बचा सकते हैं? जैसे यहाँ पर देखिए एक सॉल्यूशन क्या था कि हम लोग क्या कर सकते हैं, जैसे ट्रैफिक, सॉरी ट्रैफिक सिग्नल पे रुके हैं तो हमें क्या करना चाहिए, व्हीकल बंद कर देने चाहिए, ठीक है। और ऐसी ढेर सारी चीज़ें हैं जिससे हम लोग क्या कर सकते हैं, ऑयल की सेविंग कर सकते हैं। या फिर उसे केयरफुल यूज़ करना है, जैसे हमने कहा कि हम लोग अगर बस में जा सकते हैं, इट इज़ ऑल्सो गुड, तो पेट्रोल डीजल बच जाएगा। चलिए, देन वुड फॉर चूल्हा। अब देखो विलेजेस में ना ये गैस वगैरह नहीं रहता है, ठीक है, तो वहाँ पर क्या करते हैं लोग, चूल्हा जलाते हैं। किस चीज़ से जलाते हैं चूल्हा, चूल्हा सॉरी, तो चूल्हे में वो लोग क्या करते हैं, यस, लकड़ियाँ यूज़ करते हैं। Durga lives in a village in Haryana. अब यहाँ पर एक स्टोरी है दुर्गा के बारे में, वो कहाँ पे रहती है, हरियाणा में। Every day she spends many hours collecting wood for the chulha. और वो ना उसका दिन का मैक्सिमम टाइम किस चीज़ में जाता है, यस, लकड़ियाँ कलेक्ट करने में, सूखी वाली लकड़ियाँ। Her daughter also help has to help her in his in this, और उसकी बेटी भी उसे हेल्प करती है। For the past three month she has a cough. Last तीन महीने से क्या है, उसे कफ हुआ है, सर्दी खांसी हुई है। There is lot of smoke when damp wood is burnt. अब देखो ये लोग दिन भर लकड़ियाँ कलेक्ट करते हैं, कभी सूखी मिलती होगी कभी नहीं भी मिलती होगी, करेक्ट। तो डैम्प मत वुड मतलब क्या होता है, जो गीली लकड़ी रहती है वो, और जब हम गीली लकड़ी जलाते हैं तो उससे धुआँ निकलता है। But Durga does not have any other option, लेकिन उसके पास ऑप्शन है ही नहीं, क्योंकि अगर उसे खाना बनाना है तो उसको लकड़ियाँ चाहिए, तो उसे जो भी मिलती है वो कलेक्ट करके लाती हैं। When there is not enough money to buy food, where will there, where will there be money to buy wood? अब उनके पास पैसे ही नहीं है खाना खाने की चीज़ें खरीदने के लिए, तो कहाँ लकड़ियाँ खरीदने के लिए रहेंगे उनके पास पैसे। चलिए अब कुछ पॉइंट दिए हैं डिस्कशन के लिए। Have you ever collected dry wood और made cow dung cakes, how are they made? आपको पता है ये चीज़ें, ये सारी चीज़ें आपने सिर्फ देखी होगी विलेजेस में, ठीक है। वहाँ के लोग ड्राई वुड कलेक्ट करते हैं, उसी से चूल्हा जलाते हैं, और ये जो है काउ डंग, उससे क्या बनाते हैं, उपले बनाते हैं। यस, हाँ, वो उपले बनाते हैं, वो भी क्या करते हैं, चूल्हे में चूल्हा जलाने के लिए यूज़ करते हैं। Then do you know anyone who collects dry wood और leaves to be use for lighting a chulha? अगर आपको पता है तो बताइए आप, विलेजेस में ऐसा होता है। Who cooks food in your family? मम्मा या पापा या फिर दोनों भी मिलकर बना-, बनाते हैं। What about other families in your area? और बाकी की फैमिली में कैसे है आपके एरिया के? If they cook food using wood और उपला, उपला मतलब cow dung cake, what difficulties do they face due to smoke?
अगर वुड यूज़ करते हैं, उपले यूज़ करते हैं तो कौन सी डिफ़िकल्टीज आती है? एक तो ना उसको जलाने में टाइम लगता है, अगर वो ड्राई है तो जल्दी से जल जाता है, अदरवाइज उसे टाइम लगता है, उसमें स्मोक निकलती है और स्मोक से क्या होता है, यस, वो स्मोक हम लोग इनहेल करते हैं तो सीधा लंग में जाता है और फिर हमें, अ, थोड़ी प्रॉब्लम होती है, अस्थमेटिक प्रॉब्लम होती है। Then can Durga use anything else instead of wood, why not? अब मुझे बताओ, ये जो दुर्गा है, हमने देखा है कि उसके पास खाने के लिए पैसे नहीं है, तो वो वुड लाने के लिए पैसे रहेंगे क्या उसके पास? नहीं, because she is very poor. तो वो उपले बना सकती है, उपले यूज़ कर सकती है instead of wood. Today about <clears throat> 2/3 people in our country use uple, wood and dry twig etcetera. These are used not only for cooking food but also for keeping warm, for heating water and for lighting. अब यहाँ पे बोला है कि आज भी 2/3 पीपल हमारे कंट्री के उपले, वुड और ड्राई ट्विग्स यूज़ करते हैं। ड्राई ट्विग मतलब सूखी लकड़ियाँ, ठीक है। अब वो खाना बनाने के लिए नहीं ही नहीं, लेकिन पानी गर्म करने के लिए, जैसे ठंडी में घर में जलाते हैं ना, आग जलाते हैं, उसके लिए यूज़ करते हैं। Many other things are use for all activities at home, kerosene, LPG, coal, electricity. और क्या क्या यूज़ करते हैं हम लोग? Kerosene, LPG, coal and electricity, correct. इन सारी चीज़ों के लिए, खाना बनाने के लिए, then पानी गर्म करने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी आजकल हमारे यहाँ पे गीज़र है, उसी से हम लोग करते हैं। Then for lighting. Kancha had seen a bar chart in a book. अब यहाँ पर ना एक बार चार्ट दिया है, देखो। The chart shows the number of houses out of 100 that use each type of fuel. It also shows the use of which fuel has increased and which fuel has decreased over the past 20 years. अब यहाँ पर ना आपको दो ग्राफ देखे हैं, दिए हैं। तो फर्स्ट वाला ग्राफ है ईयर 1976 का, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आप, नीचे लिखा है ईयर 1976, वहाँ पे बार्स बनाए हैं, साइड में है how many houses out of 100 use it. तो पहला वाला बार क्या है, उपले एंड वुड, कितने घर यूज करते हैं, 84 houses. Then second is LPG and kerosene, 10 house. फिर है कोल, 5 हाउसेस। इलेक्ट्रिसिटी सिर्फ एक हाउस में यूज़ की जाती है, ठीक है। अब नेक्स्ट वाला ग्राफ देखिए इन ईयर 1996, इसमें क्या है, उपले एंड वुड 75, पहले कितने थे, 84। देखिए आप ही देखिए। Then LPG and kerosene 18 houses, 1976 में 10 थे। देन कोल दो घर यूज़ कर रहे हैं सिर्फ, वहीं एकदम 1976 में फाइव, फाइव हाउसेज यूज़ कर रहे थे। देन इन 1996 इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ देखिए कितने घर में में है? 5 हाउसेस। एंड इन 1976 ये सिर्फ एक ही घर में था। तो क्या हुआ है, बहुत सी चीज़ों में इंक्रीज हुआ है, जैसे इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करने वाले घर, correct, then LPG and kerosene use करने वाले घर, इसमें क्या हुआ है, इंक्रीज हुआ है। देन उपले और वुड यूज़ करने वालों में यस डिक्रीज दिख रहा है, डिक्रीज यहाँ पे कम हो गए हैं। So in year 1976 out of 100 how many houses use उपले एंड वुड, कितना है देखिए 84 houses, correct. Then which was the fuel use the least in 1976। अब ये 1976 में कौन सा फ्यूल है जो सबसे कम यूज किया गया है? Electricity. Then in 1976 LPG and kerosene were use in कितने घरों में? 1976 पहले ग्राफ में एलपीजी एंड केरोसिन कितने घरों में था? 10 हाउसेस में। एंड इन 1996, अब 1996 में देखिए which in this increase to कितने घर हो गए? 18। पहले 10 घरों में यूज किया जाता था और 1996 में 18 घरों में। This means that in 20 years there is there use increase by कितने परसेंट से इंक्रीज हुआ है? 80% से, ठीक है। Then out of 100 how many houses were using electricity in 1996। देखिए 1996 में दिख रहा है हमें कितने घर यूज कर रहे हैं? 5 houses. Which fuel was used the least in 1996 and what percentage of houses use it in the year 1976? अब देखिए 1996 में सबसे कम जो है वो क्या यूज़ किया जाता है? हाँ, सो 1996 में सबसे कम फ्यूल कौन सा यूज़ किया है? कोल। वेर एज 1976 में कोल कितने घर यूज़ करते थे? 5। सो 5 माइनस 2 3, तो कितने परसेंट से सब, uh, what percentage of houses use it in year 1976? It is 30%. Then find out from your elder. आपके घर में जो बड़े लोग हैं उन्हें ये सारी चीज़ें पूछनी है। When they were young, what was then used to cook food at home? जैसे पता है मैं जब छोटी थी तो मेरे घर में चूल्हा था और उसमें वुड यूज़ करते थे और उपले। In the past 10 years, use of which cooking fuel has increased in your area, use of which fuel has decreased. और अकॉर्डिंग टू मी या फिर जो एल्डर लोग हैं उनसे मैंने पूछ के देखा है तो उन्होंने कहा कि सबसे पहले तो यही वुड ही यूज़ किया जाता था, फिर एलपीजी गैस यूज़ करते थे, ठीक है, लेकिन अभी वुड यूज़ करना कम हो चुका है। Then guess the use of which fuel would increase and which would decrease in next 10 years. मुझे लगता है कि शायद अभी इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा यूज़ करेंगे लोग। Then what we have learned.
Imagine that a company has given you a chance to design a new vehicle like a minibus. What kind of vehicle would you design? Write about it, draw a picture and color it. ये सारी जो चीज़ें दी है ये है आपके लिए। Then while making design, who did you plan to take care of? Old people, children, those who cannot see. Then look out for news reports on oil. Cut these and make a collage. Put up a chart in your classroom. Also write your own views in this news report. Then make a poster with a message on saving fuel. Write a slogan too. Where would you like to put up this poster?